विवयान दिस सेना को सही कशिश को भी घलत बोल दिया है यहां पर चाहत पांडे में चाहत पांडे और कशिश बैटकर काफी सारी बातें कर रहे थे कशिश की जो लड़ाई थी शूतिका के साथ जिसका प्रोमो भी आपने देखा और आज के एपिसोड में भी आप देखोगे उसके बारे में ही यहां पर कशिश बात करे थे कि कई से जो है यहां पर जो शूतिका है वो बदलती रहती है उसी के साथ विव्यान के सिना की यहां पर बाते होने लग जाती है जहांपर जो डलडा नाम दिया है चाहत पांडे ने विव्यान को उसी नाम से यहां पर बुलाते हुए नजर आई चाहत पांडे और यहां पर जो विव्यान और रचत की जो लड़ाई हुई है उसके बारे में दोनों discussion कर रहे हैं कही ना कही कशिश जो है वो अंधी हो चुकी है उसको सही गलत का पता नहीं चल रहा प्रिकाज वो देख के आई है बाहर से विवयान की कितनी fan following तो हो सकता है वो चाहती है कि विवयान के haters भी उतने हैं तो मैं जो हूँ fans तो मेरे support नहीं करेंगे लेकिन haters मेरा support करेंगे उसलिए जो कशिश है यहां पर विवयान को target बना रही है और चाहत को भी कान भरने की कोशिश की कि विवयान घलत था ये वो बोलके लेकिन चाहत पांडे यहां strongly बोलती है नजर आए कि विवयान चलो घलत था लेकिन जिस तरह मुपे रज़त लेया था वो तो एक तम घलत था